नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है Indian Geography डिटेल सीरीज़, जिसमें हम भारत के भूगोल को एक-एक टॉपिक को यहाँ पर डिटेल में कवर कर रहे हैं। अभी तक हमने Indian Geography की 28 क्लासेस को कवर कर लिया है और geography से जुड़े हुए, भारत के भूगोल से जुड़े हुए अलग-अलग विषयों को अलग-अलग वीडियोस में डिटेल में बिल्कुल टू द पॉइंट नोट्स के साथ, सिंपल नोट्स के साथ यहाँ पर कवर किया है। आज हम हमारी geography की सीरीज़ की 29वीं क्लास को यहाँ पर कवर करेंगे और आज की क्लास में हम भारत के परिवहन के दो इंपॉर्टेंट जो विभाग हैं उनको देखेंगे। पहले हम सड़क परिवहन के बारे में बात करेंगे, नेशनल हाईवे से जुड़े हुए तथ्यों को देखेंगे और फिर इसी क्लास में भारत में वायु परिवहन के बारे में यहाँ पर बात करेंगे, इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट्स कहाँ पर हैं उनको देखेंगे। अगर आपने इससे पहले की क्लासेस को कवर नहीं किया है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। देखिए, भारत में परिवहन की बात करते हैं। परिवहन के मुख्य तौर पर तीन ही ऑप्शंस होते हैं। एक होता है आपका स्थल परिवहन, जिसमें सड़क और रेल शामिल होती है। दूसरा होता है जल परिवहन, जिसके अंतर्गत अंतःस्थलीय जो जलमार्ग होते हैं और महासागरों से जुड़े हुए जो हमारे बंदरगाह होते हैं। तीसरा होता है वायु परिवहन, जिसमें हमारे प्लेन्स वगैरह आते हैं। तो आज हम सड़क और वायु के बारे में बात करेंगे और अगली क्लास में रेल परिवहन और जल परिवहन, इंपॉर्टेंट बंदरगाह, उनको कवर कर जाएंगे। तो पहले बात करेंगे सड़क परिवहन के बारे में। बिल्कुल टू द पॉइंट नोट्स हैं, सिंपल लैंग्वेज में बनाए गए नोट्स हैं, आपको सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। देखिए, भारत में लगभग तिरसठ दशमलव बत्तीस लाख किलोमीटर का सड़क नेटवर्क है, यानी भारत में सड़कों का जो जाल है उसमें सारी सड़कें शामिल हैं। इसमें राष्ट्रीय राजमार्ग शामिल हैं, राज्य राजमार्ग शामिल है, जिला सड़कें हैं, ग्रामीण सड़कें हैं, सभी प्रकार की सड़कें मिलाकर भारत का सड़कों का जाल कितने किलोमीटर का है? तिरसठ लाख किलोमीटर से ज़्यादा का है। एक तो आपको ये नंबर पता होना चाहिए। ये जो डेटा है अलग-अलग साइट्स पर अलग-अलग डेटा आपको दिया गया है सड़कों की लंबाई से संबंधित। ये जो डेटा है आपका, यह 31 दिसंबर 2022 तक का डेटा है। वर्तमान में पैंसठ लाख से ज़्यादा का पूरा सड़क नेटवर्क बताया जाता है। हालांकि आपने अभी इसी को ध्यान में रखना है, ठीक है। ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क है। तिरसठ लाख से ज़्यादा का सड़क नेटवर्क है भारत का। दुनिया में हम दूसरे नंबर पे आते हैं। हमसे आगे कौन है केवल सड़कों के मामले में? वो अमेरिका है, ठीक है। सड़क परिवहन में राष्ट्रीय राजमार्ग, राज्य राजमार्ग, जिला सड़कें, ग्रामीण सड़कें, इन सभी को शामिल किया जाता है, ठीक है। इस तिरसठ लाख किलोमीटर में से लगभग एक लाख चवालीस हजार के करीब नेशनल हाईवेज हैं, एक लाख सड़सठ हजार के करीब हमारे राज्य राजमार्ग हैं और बाकी के साठ लाख के करीब हमारी अन्य सड़कें आती हैं। ठीक है, आगे हम अभी और डिटेल में उसको देखेंगे। सड़क परिवहन के द्वारा लगभग सड़सठ प्रतिशत माल ढुलाई और 80 प्रतिशत यात्री यातायात का संचालन किया जाता है। यानी परिवहन के, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, तीन ऑप्शन होते हैं, स्थल के माध्यम से, वायु के माध्यम से और जल के माध्यम से। तो जो स्थल वाला होता है जिसमें सड़क परिवहन हमारा इंपॉर्टेंट है, सड़क परिवहन के माध्यम से लगभग सड़सठ प्रतिशत माल एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाया जाता है और 80 प्रतिशत यात्री यातायात का जो हिस्सा है वो सड़क परिवहन से ही आता है। ठीक है, जो कि दूसरे जो परिवहन के विकल्प हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा है। भारत में सड़कों की लंबाई की बात करते हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग लगभग एक लाख चवालीस हजार नौ सौ पचपन है। जितनी सड़कें हैं, हमने देखा था तिरसठ लाख किलोमीटर से ज़्यादा सड़कें हैं, उसमें राष्ट्रीय राजमार्ग का जो प्रतिशत है वो केवल दो प्रतिशत है। राज्य राजमार्गों की बात करते हैं, इनकी संख्या, इनकी जो लंबाई है वो एक लाख सड़सठ हजार अस्सी किलोमीटर के करीब है और पूरी सड़कों का ये मात्र तीन प्रतिशत के करीब है। जबकि जो अन्य सड़कें हैं जिसमें लगभग साठ लाख से ज़्यादा किलोमीटर की लंबाई है और ये हमारे पूरी सड़कों का 95% आता है। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए नेशनल हाईवेज़ का परसेंटेज कितना है, जो स्टेट हाईवेज़ हैं उनका कितना है। ठीक है, अगले हैं हमारे, अब हम इनको डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले राष्ट्रीय राजमार्ग के बारे में बात करते हैं। नेशनल हाईवेज़ के रख रखाव की जो जिम्मेदारी होती है वो केंद्र सरकार की होती है। ठीक है, राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी NHAI, national highway authority of India, national highways के विकास, रखरखाव और प्रबंधन का कार्य करता है। और एनएचएआई की जो स्थापना होती है वो उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी। ठीक है, देखिए नेशनल हाईवेज को ध्यान रखने का, उनको बनाने का जो जिम्मेदारी है वो केंद्र सरकार की है। केंद्र सरकार का कौन सा मंत्रालय करता है? तो मंत्रालय का नाम है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, और इसी मंत्रालय के अधीन एक संस्था बनाई गई है एनएचएआई। तो वास्तविक तौर पर यह करती है, ये किसके अधीन है? तो आप कहेंगे जो केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय है उसके अधीन है। ठीक है, इसकी स्थापना पूछी जाती है तो उन्नीस सौ पचानवे में इसे स्थापित किया गया था। आज़ादी के समय नेशनल हाईवे की कुल लंबाई केवल 19,700 किलोमीटर थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो टोटल नेशनल हाईवेज कितने थे? 19,000 किलोमीटर के करीब, लगभग 19,700 किलोमीटर। और आज कितने हैं? एक लाख चवालीस हज़ार से ज़्यादा के किलोमीटर इनकी लंबाई है। नेशनल हाईवे देश के कुल सड़क मार्गों की लंबाई का लगभग दो प्रतिशत है। अभी हमने देखा था नेशनल हाईवे कितना है, दो परसेंट, और राज्य हाईवे कितने हैं, लगभग तीन परसेंट।
नेशनल हाईवे द्वारा देश के संपूर्ण यातायात का लगभग 40% भाग वहन किया जाता है। इनकी संख्या मात्र 2% है, लेकिन पूरे यातायात का ये कितना परसेंटेज हैंडल करते हैं? 40% नेशनल हाईवेज के माध्यम से ही होता है। ठीक है, नेशनल हाईवेज के माध्यम से आमतौर पर जो हमारी राजधानियां होती हैं राज्यों की, उनको जोड़ा जाता है प्रमुख शहरों से या एक राज्य की राजधानी को दूसरे राज्य की राजधानी से। ठीक है, सर्वाधिक राष्ट्रीय राजमार्ग वाले राज्य कौन-कौन से हैं? देखिए, देश में सबसे ज़्यादा नेशनल हाईवेज किस राज्य में है, इनकी लंबाई कहाँ पर है, वो सवाल आपके पास आता है। सबसे ज़्यादा नेशनल हाईवेज की लंबाई वाला जो राज्य है वो महाराष्ट्र है। इसको आपने याद करना है। भारत के अंदर सबसे ज़्यादा नेशनल हाईवेज इनकी लंबाई किस राज्य में है? महाराष्ट्र में। दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश आता है, तीसरे पर राजस्थान है, चौथे पर मध्य प्रदेश है और फिर कर्नाटक आता है। ठीक है, प्रमुख नेशनल हाईवे, अब उनकी बात करते हैं। सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच फोर्टी फोर है। यह आपके श्रीनगर से कन्याकुमारी तक जाता है और इसकी जो लंबाई है वो 3745 किलोमीटर है। यह हमारे देश का सबसे लंबा नेशनल हाईवे है। ठीक है, कहाँ से इसकी शुरुआत होती है? तो श्रीनगर, जम्मू कश्मीर से इसकी शुरुआत होती है। जम्मू कश्मीर से निकलकर यह पंजाब आता है, फिर हरियाणा जाता है, दिल्ली, यूपी, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र और फिर कर्नाटक से होते हुए तमिलनाडु तक जाता है। तो इन सब राज्यों से होकर जाता है। टोटल 12 राज्य जहां से हमारा सबसे लंबा नेशनल हाईवे गुजरता है। जिस क्रम में मैंने इनके आपको नाम बताए उसी क्रम में ये होकर गुजरते हैं। ठीक है, टोटल लंबाई कितनी है? 3745 किलोमीटर। सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग हमारा कौन है? तो दो नेशनल हाईवे हैं जो सबसे छोटे नेशनल हाईवे हैं। एक हमारा एन एच एक सौ अट्ठारह है और एक एन एच पाँच सौ अड़तालीस है। दोनों नेशनल हाईवे 5-5 किलोमीटर के करीब के हैं। जो एन एच एक सौ अट्ठारह है वो झारखंड में है और जो एन एच पाँच सौ अड़तालीस है वो महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, इसके अलावा सबसे लंबा वाला तो हमने देख लिया है एन एच फोर्टी फोर। जो हमारे और टॉप 10 के सबसे लंबे नेशनल हाईवेज हैं उनके बारे में जान लेते हैं। एन एच ट्वेंटी सेवन ये हमारे देश का दूसरा सबसे लंबा नेशनल हाईवे है। ये आपके पोरबंदर से सिलचर तक है। इसकी लंबाई लगभग साढ़े तीन हजार किलोमीटर के करीब है। ठीक है, पोरबंदर आपके गुजरात में पड़ता है और सिलचर आपके असम में पड़ता है। यानी ये जो है आपका ये पूर्वी पश्चिम गलियारे का नेशनल हाईवे है। अभी हम आगे इसके बारे में बात करेंगे। अगला है एन एच अड़तालीस, यह तीसरा सबसे लंबा नेशनल हाईवे है जो आपके दिल्ली को चेन्नई से जोड़ता है। 2807 किलोमीटर का ये हाईवे है। ठीक है, इसके बाद आता है एन एच फिफ्टी टू, जो संगरूर को, पंजाब के संगरूर को अंकोला महाराष्ट्र के साथ जोड़ता है और इसकी लंबाई कितनी है? 2317 किलोमीटर, ठीक है। इसके बाद आता है एन एच थर्टी, जो उत्तराखंड के सितारगंज से शुरू होता है और आंध्र प्रदेश के इब्राहिमपट्टनम तक जाता है। इसकी लंबाई 2040 किलोमीटर के करीब है, ठीक है। इसके बाद एन एच सिक्स है, जो आपके जोरवाट से सीलिंग तक जाता है, यानी असम से आपके मिजोरम तक जाता है, 1800 के करीब इसकी लंबाई है। फिर एन एच फिफ्टी थ्री आता है, जो आपके हजीरा को पारादीप के साथ जोड़ता है, 1781 इसकी टोटल लंबाई है, इसको आपने ध्यान रखना है। ये टॉप 10 नेशनल हाईवेज हैं इंडिया के, जिनको लेकर सवाल बन सकते हैं। गुजरात के हजीरा से इसकी शुरुआत होती है एन एच फिफ्टी थ्री की और उड़ीसा में जो पारादीप है वहां तक जाता है। एन एच सिक्सटीन की बात करते हैं तो यह पूर्वी तट यानी पश्चिम बंगाल से इसकी शुरुआत होती है और चेन्नई तक जाता है 1711 किलोमीटर के करीब। फिर है एन एच सिक्सटी सिक्स, जो पनवेल से कन्याकुमारी तक जाता है। पनवेल आपके महाराष्ट्र में पड़ता है, कन्याकुमारी तमिलनाडु में पड़ता है। और फिर एन एच नाइनटीन आता है जो दिल्ली को कोलकाता से जोड़ता है 1435 किलोमीटर के साथ। तो ये इंडिया के टॉप 10 नेशनल हाईवेज को हमने देखा, सबसे लंबा भी इसमें शामिल है, सबसे छोटे वाले को भी कवर किया। इसके बाद सड़कों से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उनको कवर करते हैं। सबसे पहले आता है सीमा सड़क संगठन यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, जिसे हम बी आर ओ कहते हैं। इसकी स्थापना 1960 में होती है। बी आर ओ का उद्देश्य क्या है? बी आर ओ का उद्देश्य है सीमावर्ती क्षेत्रों में सड़कों का त्वरित निर्माण व विकास करना, यानी जो बॉर्डर इलाके हैं वहां पर तुरंत काफी तेज गति से सड़कों का निर्माण करना और उन इलाकों का विकास करना, वो बी आर ओ का काम है। अब ये रोड बनाता है, लेकिन ये सड़क मंत्रालय के अधीन नहीं आता, ये रक्षा मंत्रालय के अधीन है, इसको आपने ध्यान रखना है, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट जो सड़कों से जुड़ा है वो है स्वर्णिम चतुर्भुज योजना। देखिए जो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना है इसके तहत क्या किया गया? इसके तहत भारत के चार महानगरों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को आपस में 4 और 6 लेन वाले सड़क मार्ग से जोड़ना है। देखिए भारत के अंदर राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना, इसकी शुरुआत होती है, एक अधिनियम लाया जाता है 1988 में और इस परियोजना को शुरू किया जाता है। इस परियोजना को टोटल 7 चरणों में पूरा करना है, जिसका पहला चरण है स्वर्णिम चतुर्भुज योजना। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के हिस्से कौन-कौन से चार शहर हैं? तो चार हमारे जो महानगर हैं, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई। लगभग 5846 किलोमीटर की नेशनल हाईवेज को यहां पर बनाया जाएगा और इन चारों को आपस में जोड़ा जाएगा, ठीक है। इसी परियोजना के तहत जो भी मैंने आपको कहा राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना, जिसे 1988 में शुरू किया गया था, ये उसका पहला चरण है स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, इसे पूरा कर लिया गया है।
इसी योजना के तहत जो दूसरा चरण होना है उसमें दो गलियारों का निर्माण किया गया, पहला पूर्व पश्चिम और दूसरा उत्तर दक्षिण गलियारा। इन दोनों का निर्माण किया जा चुका है। जो पूर्व पश्चिम गलियारा है इसमें भारत के पूर्व यानी सिलचर से लेकर पश्चिम में पोरबंदर को सड़क मार्ग से जोड़ा जाएगा। जो अभी हमने ऊपर देखा एन एच ट्वेंटी सेवन कितने किलोमीटर का है? 3507 किलोमीटर का। और जो उत्तर से दक्षिण गलियारा होगा उसमें श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ा गया है, जो कि कितने किलोमीटर का है? देश का सबसे लंबा नेशनल हाईवे भी है 3745। ये एन एच ट्वेंटी सेवन है और ये एन एच फोर्टी फोर है। यही वो दो गलियारे हैं जो आपको पूछे जा सकते हैं कि उत्तर से दक्षिण गलियारे को कौन सा नेशनल हाईवे कहते हैं, उसकी लंबाई कितनी है, और पूरब से पश्चिम वाला गलियारा कौन सा है और उसकी लंबाई कितनी है। तो 3507 किलोमीटर ये पूरब से पश्चिम वाला गलियारा है जो एन एच ट्वेंटी सेवन है, और उत्तर से दक्षिण में एन एच फोर्टी फोर है 3745 किलोमीटर जिसकी लंबाई है। ठीक है, दोनों गलियारों को अगर मिला दिया जाए तो 7000 किलोमीटर से ज़्यादा ये बनता है। ये जो दोनों गलियारे हैं, देखिए एक गलियारा उत्तर से दक्षिण में जाता है, दूसरा गलियारा पश्चिम से पूर्व में जाता है। तो दोनों एक दूसरे को कोई ना कोई जगह पर तो ज़रूर इंटरसेक्ट करेंगे, एक दूसरे को काटेंगे। दोनों ये गलियारे एक दूसरे को झांसी में काटते हैं, इसको आपने ध्यान रखना है। ठीक है, अगला है हरित राजमार्ग नीति की शुरुआत। ये भी सड़कों से जुड़ा हुआ है, इसको लेकर के ज़्यादा फैक्ट नहीं बनते, केवल तिथि को याद कर लीजिए। हरित राजमार्ग नीति इसे 29 सितंबर 2015 को शुरू किया गया था। इसके तहत जाहिर सी बात है, जैसा नाम है कि जो हमारे राष्ट्रीय राजमार्ग है वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ों को लगाया जाए, उनको हरा बनाया जाए, हरियाली को उनमें बढ़ावा दिया जाए। ठीक है, अगला है ग्रीन मफलर। ये भी आपके सड़कों से जुड़ा हुआ है। देखिए ग्रीन मफलर अधिक आबादी वाले या ध्वनि प्रदूषण वाले क्षेत्रों के राजमार्गों में वृक्षारोपण कर ध्वनि प्रदूषण कम करने की एक युक्ति है। जो ज़्यादा नॉइज़ वाले इलाके हैं वहाँ पर ज़्यादा पेड़ों को लगाया जाए, एक प्रकार का ग्रीन मफलर वहाँ पर बना दिया जाए जिससे हम ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित कर सकें। तो इसको भी आपने ध्यान रखना है कि ग्रीन मफलर वायु प्रदूषण के लिए नहीं है, ये ध्वनि प्रदूषण के लिए है। ठीक है, इसके माध्यम से ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित किया जाता है। ज़्यादातर जो औद्योगिक इलाके होते हैं वहाँ पर इसे बनाया जाता है। ठीक है, कि किसी भी कारखाने के चारों ओर ऐसे पेड़ों को लगा दिया जाएगा ताकि इस तरीके से एक मफलर टाइप वहां पर बन जाए, नॉइस ज़्यादा बाहर ना जाए। ठीक है, अगला है सड़कों से जुड़ा हुआ भारत माला परियोजना। भारत माला परियोजना की शुरुआत 25 अक्टूबर 2017 को होती है। इस योजना के तहत 26,000 किलोमीटर लंबे आर्थिक गलियारे का निर्माण होना है।
यह सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के अंतर्गत की एक योजना है। जो भारतमाला परियोजना है किससे जुड़ी है, तो आप सिंपल से कहेंगे सड़क निर्माण से। कई बार ये क्वेश्चन डायरेक्ट पेपर में बना है, ठीक है। भारतमाला परियोजना सड़क परिवहन के क्षेत्र में अब तक की सबसे बड़ी योजना है, ठीक है। इस भारतमाला योजना को 2017 में शुरू किया गया था और इसका जो पहला चरण चला था वो 2021-22 तक चला है, ठीक है। अगला है सेतु भारतम योजना। ये किससे जुड़ा हुआ है? सेतु भारतम योजना 4 मार्च 2016 को शुरू होती है। इस योजना के तहत सभी नेशनल हाईवे को railway क्रॉसिंग से मुक्त बनाना और हादसों में 50% तक कमी लाने का टारगेट निर्धारित किया गया है। यानी जितने भी हमारे नेशनल हाईवेज हैं वहां पर जो railway क्रॉसिंग पड़ती है, तो इस योजना के माध्यम से ऐसा किया जाएगा कि जहां पर भी क्रॉसिंग है वहां पर एक फ्लाईओवर बना दिया जाए ताकि नेशनल हाईवे पर कोई भी क्रॉसिंग ना रहे, जिससे एक्सीडेंट भी कम हो जाए और यात्रा यातायात जो होता है वो और ज़्यादा आसान हो जाए। तो वो किसके तहत है? सेतु भारतम योजना। किससे संबंधित है? नेशनल हाईवेज को railway क्रॉसिंग से मुक्त कराने के लिए। नेशनल हाईवे से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य हैं, उनको देखते हैं। जवाहर सुरंग एन एच फोर्टी फोर में स्थित है। जो नेशनल हाईवे 44 है उसी पे हमारी जो एक फेमस सुरंग है जवाहर सुरंग, वो इसी में स्थित है, ठीक है। तो जवाहर सुरंग आपके एन एच फोर्टी फोर पर है, ठीक है, जम्मू कश्मीर में। भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग कौन सी है? तो देश की सबसे लंबी सड़क सुरंग है चिनानी नासरी सुरंग। ये आपके 9.2 किलोमीटर की इसकी लंबाई है और ये देश की सबसे लंबी सड़क सुरंग है, ठीक है। जम्मू और श्रीनगर को आपस में ये सुरंग जोड़ती है। अगला, भारत का सबसे लंबा सड़क पुल वो कौन सा है? तो सबसे लंबा सड़क पुल है भूपेन हजारिका पुल, जिसे ढोला सादिया पुल भी कहते हैं। यह पुल आपके ब्रह्मपुत्र नदी की एक सहायक नदी है लोहित, उसके ऊपर बना हुआ है और इस पुल की लंबाई 9.15 किलोमीटर है, जो देश का सबसे लंबा सड़क पुल है, भूपेन हजारिका पुल, ठीक है। यह असम और अरुणाचल प्रदेश के मध्य में स्थित है, इसको भी ध्यान रखना है। भारत का सबसे लंबा केबल सेतु किस नदी पर है? तो सबसे लंबा जो केबल सेतु है हमारा वो आपके गुजरात में है, नर्मदा नदी के ऊपर बना हुआ है। विश्व का सबसे ऊंचा सड़क मार्ग लेह श्रीनगर मार्ग है, इसको भी आपने ध्यान रखना है। ये कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य नेशनल हाईवेज को लेकर के। अब बात करते हैं राज्य राजमार्गों के बारे में। राज्य राजमार्ग इनके निर्माण और रख रखाव की जिम्मेदारी राज्य सरकारों की होती है। इसके निर्माण का उद्देश्य जो होता है बड़े-बड़े कस्बों को, नगरों को आपस में जोड़ना होता है, ठीक है। राज्यों में सड़क मार्ग की लंबाई में पहले स्थान पर महाराष्ट्र है। नेशनल हाईवेज में भी और राज्य मार्गों में भी पहले पर कौन है? महाराष्ट्र है। इसके अलावा सर्वाधिक घनत्व वाला जो राज्य है सड़कों के मामले में वो केरल हो जाएगा। देखिए घनत्व क्या होता है, अगर हम हाईवेज के माध्यम से बात करें, हाईवेज के संदर्भ में बात करें किसी क्षेत्र के प्रति 100 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में सड़कों की एवरेज लंबाई उस क्षेत्र का सड़क घनत्व कहलाता है। यानी 100 किलोमीटर के दायरे में कितनी लंबाई है सड़कों की, वो कहलाता है सड़क घनत्व। तो भारत में सड़क घनत्व सबसे ज़्यादा केरल का है, उसको ध्यान रखना है। विश्व में बात करते हैं तो पूरी दुनिया में जापान सड़क घनत्व के मामले में सबसे आगे है। जापान के 100 किलोमीटर के दायरे में लगभग 300 किलोमीटर से ज़्यादा की सड़कें बनी हुई हैं, ठीक है। अलग-अलग सड़कें होंगी, अलग-अलग इलाकों को जोड़ने वाली सड़कें होंगी, उन सब की जो लंबाई है उसको इसमें निकाला जाता है, ठीक है। तो सड़क घनत्व क्या हो जाएगा? जैसे जनसंख्या घनत्व क्या होता है कि एक वर्ग किलोमीटर के दायरे में रहने वाले लोगों की संख्या, ऐसे ही सड़क घनत्व है कि 100 किलोमीटर के दायरे में हर तरफ से 100 वर्ग किलोमीटर होगा और उसके अंदर सड़कों की लंबाई टोटल कितनी है उसको निकाला जाएगा, ठीक है। सड़कों से जुड़ी हुई एक और इंपॉर्टेंट योजना है, पेपर में आ चुकी है, कई बार आ चुकी है, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। इसकी शुरुआत कब होती है? तो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना को 25 दिसंबर 2000 में शुरू किया गया था। उस समय देश के प्रधानमंत्री कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी। ये क्वेश्चन पेपर में बना है कि प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना किसके कार्यकाल में शुरू हुई थी, ठीक है। यह शत प्रतिशत केंद्र सरकार द्वारा प्रायोजित योजना है। यानी प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना में पूरा जो पैसा मिलता है, पूरी जो फंडिंग मिलती है, वो केंद्र के द्वारा मिलती है, ठीक है। इस योजना का उद्देश्य सभी संपर्क रहित ग्रामीण क्षेत्रों को बाधायुक्त सड़क संपर्क सुविधा उपलब्ध कराना है। सिंपल सी चीज़ है, जिन क्षेत्रों में, जिन गांवों में सड़कें नहीं बनी हैं, दूर दराज के जो क्षेत्र हैं, वहां पर इस योजना के माध्यम से सड़कों को बनवाना, ठीक है। इसके तहत मैदानी क्षेत्रों में 500 या उससे ज़्यादा की आबादी और पहाड़ी क्षेत्रों में, जनजातीय क्षेत्रों में या रेगिस्तान के ग्रामीण क्षेत्रों में 250 या उससे ज़्यादा वाले आबादी वाले क्षेत्रों को इसमें शामिल होता है, ठीक है। यानी प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत आपके इलाके में सड़क तब बनेगी जब आप मैदानी क्षेत्र में रह रहे हों, तो आपके इलाके में 500 से ज़्यादा लोग होने चाहिए। अगर आप ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं तो 250 से ज़्यादा की आबादी उस इलाके की होनी चाहिए, तो ही आपको इस योजना में शामिल किया जाएगा, ठीक है। यह है सड़क परिवहन जिसको हमने देखा। नेशनल हाईवेज़ की बात करी, टॉप टेन नेशनल हाईवेज़ को देखा, हमारे उत्तर से दक्षिण गलियारे को देखा, पूरब से पश्चिम गलियारे को देखा, उनके हाईवेज़ की बात करी और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट योजनाएं चलाई हैं सरकार ने, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, भारतमाला परियोजना, सेतु भारतम योजना, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, उनको यहाँ पर देखा। अब बात करेंगे दूसरा जो परिवहन का विकल्प है, वायु परिवहन, उसको यहाँ पर क्लियर करेंगे। देखिए क्वेश्चन बनता है डायरेक्ट, भारत में वायु परिवहन का प्रारंभ कब किया गया था?
तो भारत में वायु परिवहन इसकी शुरुआत 1911 में होती है। 1911 में प्रयागराज से नैनी के बीच में दुनिया की पहली विमान डाक सेवा की शुरुआत होती है और इसी के साथ भारत में वायु परिवहन की शुरुआत हो जाती है। ठीक है, तो जैसे क्वेश्चन बनता है ना कि भारत में रेल परिवहन की शुरुआत कब हुई, भारत में रेल कब शुरू हुई और किस किस के बीच हुई, तो ऐसे ही आपने याद करना है वायु परिवहन की शुरुआत कब हुई, 1911, और किस किस के बीच हुई, तो प्रयागराज से नैनी के बीच में पहली विमान डाक सेवा यहां पर शुरू करी गई थी दुनिया की। ठीक है, 1933 में इंडियन नेशनल एयरवेज कंपनी की स्थापना होती है। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, उनको ध्यान में नोट करते हुए चलना। देखिए, 1911 में शुरुआत हो गई, 1933 में देश के अंदर इंडियन नेशनल एयरवेज इस कंपनी की शुरुआत होती है। 1953 में वायु सेवाओं का राष्ट्रीयकरण कर दिया जाता है। ठीक है, 1953 में जितनी भी हमारे देश के अंदर विमान कंपनियां थी, ये वाली कंपनी तो बन गई थी 1933 में, 1953 तक जितनी भी विमान कंपनियां थीं उन सब का राष्ट्रीयकरण किया गया और दो नए निगम यानी दो नई प्रमुख कंपनियां बना दी गई जो पूरे विमान क्षेत्र को देखेंगी, जिसमें एक कंपनी थी भारतीय विमान निगम यानी इंडियन एयरलाइंस और दूसरी थी एयर इंडिया। तो एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस दोनों आपके कब आए? 1953 में, जब सारे विमानों का, सारे वायु परिवहन का नेशनलाइजेशन कर दिया गया। जो इंडियन एयरलाइंस थी यह देश के आंतरिक भागों और समीपवर्ती देशों में सेवाएं उपलब्ध कराता है। दो ही प्रमुख कंपनियां रहने दी गई यहां पर 1953 में, इंडियन एयरलाइंस और air India. Indian airlines India के अंदर और इंडिया के जो पड़ोसी देश हैं बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, यहाँ के लिए सेवाएं उपलब्ध करवाता है इंडियन एयरलाइंस। जो एयर इंडिया है वो विदेशों के लिए, जैसे इंडिया से आपको अमेरिका जाना है, ब्रिटेन जाना है, अलग-अलग देशों में जाना है तो उसके लिए एयर इंडिया है। नज़दीक जाना है, देश में जाना है तो इंडियन एयरलाइंस और दूर जाना है तो एयर इंडिया। इसके बाद तीसरी इंपॉर्टेंट कंपनी को बनाया गया था वायुदूत के नाम से। 1981 में घरेलू उड़ान के लिए वायुदूत नाम से तीसरे निगम की स्थापना कर दी गई। हालांकि बाद में इस वायुदूत का इंडियन एयरलाइंस में ही विलय कर दिया गया। अब आप आसानी से याद कर सकते हैं कि इसका विलय किस में हुआ था, इंडियन एयरलाइंस में ही होगा, क्योंकि इंडिया के अंदर और पड़ोसी देशों में सेवाएं कौन दे रहा है, इंडियन एयरलाइंस। एयर इंडिया कहाँ के लिए दे रहा है, विदेशों के लिए दे रहा है। ठीक है, 24 अगस्त 2007 में एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस इन दोनों का विलय कर लिया गया फिर से, और अब एक नई संस्था, एक नई यहाँ पर कंपनी बनाई गई। यह दोनों कंपनियां National aviation company of India limited के नाम से अब काम करती हैं। यानी 2007 में एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस का विलय कर दिया गया और अब एक नई कंपनी यहाँ पर बनी जिसमें दोनों ये कंपनियाँ शामिल हैं। हालांकि इसका जो ब्रांड नेम है वो अभी भी क्या है, वो एयर इंडिया है। एयर इंडिया ब्रांड नेम क्यों रखा गया? क्योंकि विदेशों में यही नाम प्रचलित है, ठीक है, यही सेवाएं देता है विदेशों में। तो अभी भी किस ब्रांड नेम से इसको चलाया जाता है? एयर इंडिया के नाम से। पेरेंट कंपनी कौन हो जाएगी? National aviation company of India limited. कब आई अस्तित्व में? 2007 में। वर्तमान में एयर इंडिया का जो मालिकाना हक है वो टाटा के पास है, जो टाटा कंपनीज हैं इनके पास है। तो ये पूरी कहानी है भारत में वायु परिवहन की। 1911 में शुरू होती है, 33 में इंडियन एयरवेज कंपनी बनती है, तिरपन में राष्ट्रीयकरण होता है, इंडियन एयरलाइंस और एयर इंडिया आती है। एयर इंडिया विदेशों के लिए, एयरलाइंस पड़ोसी और देश के अंदर के लिए। 1981 में वायुदूत बनाया जाता है, बाद में इंडियन एयरलाइंस में विलय हो जाता है। 2007 में इंडियन एयरलाइंस और एयर इंडिया दोनों का विलय कर दिया गया, एक नई कंपनी बनाई गई। एयर इंडिया के नाम से इसे अभी भी चलाया जाता है, जिसका मालिकाना हक वर्तमान में टाटा के पास है, ठीक है। भारतीय विमान पत्तन प्राधिकरण यानी AAI, airport authority of India, इसकी स्थापना 1 अप्रैल उन्नीस सौ पचानवे को हुई थी। देश में सारे जो हमारे हवाई अड्डे हैं, हमारे एयरपोर्ट्स हैं, उनके रख रखाव की जिम्मेदारी, उनको मेंटेन करने की जिम्मेदारी किसकी होती है? वो एएआई की होती है, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण की होती है, जिसे उन्नीस सौ पचानवे में बनाया गया था। अब कुछ इंपॉर्टेंट हवाई अड्डे हैं हमारे, उनको देखेंगे। कई बार ये पेपर में पूछे जाते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ पर है? तो ये आपके दमदम कोलकाता में पड़ता है, ठीक है। छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये कहाँ है? ये मुंबई में पड़ता है। मीनामबक्कम हवाई अड्डा ये कहाँ है? ये आपके चेन्नई में पड़ता है। नेंदी बाचेरी हवाई अड्डा ये कहाँ है? ये आपके केरल में पड़ता है। जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये पटना में है। चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये लखनऊ में आता है। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये आपके वाराणसी में पड़ता है। श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अमृतसर में पड़ता है। डॉक्टर बाबा साहब अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नागपुर में पड़ता है, ठीक है। अगला वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये आपके पोर्ट ब्लेयर में है। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये हैदराबाद में स्थित है। इसके साथ गोपीनाथ बारदोलई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो ऐसे नाम वाले हैं, व्यक्तियों के नाम पर हैं और जिनसे लोकेशन पता नहीं चल पा रही है। जैसे अगर जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डे की बात करें तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि वो पटना में होगा। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जैसे वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? पोर्ट ब्लेयर में है। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? वाराणसी में है। चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा कहाँ है? लखनऊ में है। तो ऐसे वाले ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। ऐसे ही है गोपीनाथ बारदोली अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट, ये गुवाहाटी में है।
दाबोलिम हवाई अड्डा ये गोवा के अंदर पड़ता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल अहमदाबाद में है, इसको भी आप याद कर लेंगे, कॉमन सा है। केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये बहुत बार पेपर में आया है कि देश में केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है, बेंगलुरु में है, कर्नाटक में है। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये इंदौर में है। स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा आपके रायपुर में पड़ता है, छत्तीसगढ़ में। शेख अल आलम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा श्रीनगर में पड़ता है। सांगानेर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जयपुर में है। बीजू पटनायक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये आपके भुवनेश्वर में हो जाएगा। शहीद भगत सिंह हवाई अड्डा चंडीगढ़ में है और महाराजा अग्रसेन हवाई अड्डा आपके हरियाणा के हिसार में है। ठीक है, तो महाराजा अग्रसेन कहाँ हो जाएगा, आप कहेंगे हिसार। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट। वायु परिवहन से जुड़े दो इंपॉर्टेंट बातें हैं जिनको आपने यहाँ पर नोट करना है, दो से तीन बातें हैं। देखिए, पहला आता है ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा। सीधा क्वेश्चन आएगा, ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा क्या होता है। देखिए, ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा जब पुराने हवाई अड्डे से दूर किसी नए स्थानों पर बिल्कुल नए तरीके से नए हवाई अड्डों का निर्माण किया जाता है तो उसे ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा कहते हैं। बेसिकली मान लीजिए किसी क्षेत्र में एक एयरपोर्ट बना हुआ है, अब एयरपोर्ट का धीरे धीरे विकास हुआ, जितना विकास जितना फैलाव हो सकता था उसका हो गया, अब इससे ज़्यादा वो नहीं फैल सकता, तो इसी के नज़दीक एक दूसरा हवाई अड्डा बनाया जाएगा, उसी को कहते हैं ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा। ठीक है, दूसरा है हमारा उड़ान योजना। उड़ान, देखिए इसकी फुल फॉर्म क्या है, उड़े देश का आम नागरिक, ये इसका पूरा नाम है। इसकी शुरुआत होती है अक्टूबर 2016 में और नाम से ही जैसे पता चल रहा है कि हवाई जहाज़ों में जो एरोप्लेन्स होते हैं, जो हेलीकॉप्टर्स होते हैं, उनमें कुछ सीटों को रिजर्व किया गया कि आपको इतने प्राइस पर इतनी सीटों को रिजर्व करना होगा। जैसे जो हमारे विमान हैं, हमारे जो प्लेन्स होते हैं बड़े-बड़े, उनमें 8 से लेकर 40, कम से कम 8 और अधिकतम 40 सीटें, और जो हेलीकॉप्टर होते हैं उसमें 5 से 13 सीटें आपको रिजर्व करनी होंगी कम प्राइस पर, सब्सिडी उनमें देनी होगी ताकि जो आम लोग हैं वो भी विमानों से यात्रा कर सकें। इसके तहत एक और नियम यहाँ पर लगाया गया कि अगर 500 किलोमीटर की कोई यात्रा है, 1 घंटे का समय लग रहा है विमान के माध्यम से अगर आप जा रहे हैं, और अगर आप हेलीकॉप्टर के माध्यम से जा रहे हैं, 30 मिनट की यात्रा है, तो आपको अधिकतम 2500 रुपये ही देने होंगे। तो एक और लिमिट यहाँ पर लगाई गई। तो सिंपल सी चीज़ है, उड़ान योजना की शुरुआत कब करी गई, अक्टूबर 2016। इसके बाद आती है पवन हंस लिमिटेड। पवन हंस लिमिटेड जो कंपनी है इसे अक्टूबर 1985 में शुरू किया गया था। हेलीकॉप्टर सेवाएं प्रदान करने वाली एशिया की सबसे बड़ी कंपनियों में शामिल है पवन हंस हेलीकॉप्टर। ये जो कंपनी है इसको आपने ध्यान रखना है, कब बनी थी, 1985।
में। उत्तराखंड के अंदर भी केदारनाथ यात्रा मार्ग पर यही पवन हंस कंपनी है जो हवाई सेवाएं उपलब्ध करवाती है अपने हेलीकॉप्टर्स के माध्यम से। तो एशिया की सबसे बड़ी कंपनियों में इसका नाम शामिल है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने सड़क परिवहन और वायु परिवहन के बारे में बात करी। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। अगली क्लास में हम रेल परिवहन के बारे में डिटेल से बात करेंगे, रेल जोन के बारे में बात करेंगे, railway के जो अलग-अलग जोन हैं, railway के कॉजेज़ हैं, उन सब के बारे में विस्तार से सिंपल नोट्स के माध्यम से अगली क्लास में बात करेंगे। Thank you friends.